Welcome to pure cooking. इस वीडियो में मैं ट्रेंडिंग big mandi platter की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो आप हैदराबादी रेस्टोरेंट में बहुत ही हाई प्राइजेस में खाते हैं। घर पर बनाना बहुत ही आसान है, थोड़ी सी मेहनत लगेगी लेकिन इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा है। आपके घर वालों को इंशाल्लाह बहुत ही पसंद आएगा ये प्लेटर। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इस mandi Platter में है थ्री टाइप का चिकन, दो टाइप का मटन और फ़िश और प्रॉन्स भी है। तो सबसे पहले हम इसके लिए मैरिनेशन स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम tandoori chicken के लिए मैरिनेशन तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने बड़ा सा बाउल ले लिया, इसमें ऐड करेंगे two teaspoon ginger garlic paste, taste के हिसाब से नमक, two teaspoon red chilli powder, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा Garam Masala powder, one teaspoon black pepper powder, one teaspoon भुने हुए ज़ीरे का पाउडर और वन टीस्पून Kasuri methi और थोड़ा सा फूड कलर और लाइम जूस और वन टेबल स्पून गाढ़ा दही। सारे इंग्रेडिएंट लिस्ट मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी, तो आप वहां से देख के बना सकते हैं ये mandi. वन टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने की वजह से चिकन बहुत ही जूसी और मज़ेदार बनेगा। तो ये मैंने बड़े से पीसेस ले लिए हैं tandoori chicken के लिए। ये आधा किलो चिकन है, इस पर मैंने बड़े से गैशेस लगा दिए हैं ताकि सारा जो स्पाइसेस है वो सारे अंदर तक अच्छे से अब्जॉर्ब हों। आप चाहें तो ये मैरिनेशन रात भर करके फ्रिज में रख सकते हैं और दूसरे दिन mandi बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने चिकन टिक्का के लिए बोनलेस चिकन लिया है, उसे मैरिनेट किया है। चिकन टिक्का की रेसिपी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। अब हम ग्रिल्ड चिकन के लिए मैरिनेशन तैयार करेंगे। तो बड़ा सा बाउल ले लिया है मैंने, इसमें ऐड करेंगे two teaspoon ginger garlic paste, one third teaspoon हल्दी पाउडर, टेस्ट के हिसाब से नमक, टू टीस्पून Mandi Masala powder, one teaspoon onion garlic का पाउडर आपके पास में है तो डालिए, वरना स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये डालने से grill chicken बहुत टेस्टी बनेगा। साथ में नींबू का रस और थोड़ा सा Red food colour और one teaspoon black pepper powder. इसमें भी ऐड करेंगे वन टेबल स्पून ऑयल। मसाले सारे अलग हैं तो सारे अलग अलग फ्लेवर के मीट तैयार होंगे। तो अब यहाँ पे मैंने अच्छे से मसाला मिक्स कर दिया है। फिर से मैंने आधा किलो चिकन लिया है, ये इस तरह से बड़े बड़े पीसेस ले लिए हैं मैंने। इस पर ये मसाला अच्छे से लगा के इसको भी मैरिनेशन के लिए रख देंगे कम से कम एक दो घंटे के लिए। तो सारा मैरिनेशन तैयार है। यहाँ पे Golden Prawns की आपको बॉल दिख रही है और फ़िश की, ये दोनों रेसिपीज़ मैंने रिसेंटली शेयर की हुई हैं, तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो आप वहाँ से देख के तैयार कर सकते हैं। तो जब तक मैरिनेशन होता है हम मटन की तैयारी करेंगे। तो मटन गलाने के लिए मैंने यहाँ पे कुकर में ऑयल गरम किया है, एक कप इसमें ऐड करेंगे एक बड़ी सी अनियन चॉप की हुई, चॉप किया हुआ वन टेबल स्पून बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, टू टीस्पून Ginger garlic का पेस्ट और टेस्ट के हिसाब से नमक। बहुत सारे रेसिपीज़ इस रेसिपी में क्लब है, इसीलिए मैं हल्का सा तेज़ बोल रही हूँ। अगर आपको समझ में ना आए तो आप रिवर्स करके देख सकते हैं, या फिर मैं सारे Ingredients डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर रही हूँ, वहाँ से देख के आप बना सकते हैं। हम नमक ऐड कर देंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक किलो मटन, जो मैंने बोन वाला लिया है, और कोशिश कीजिए कि ये थोड़े से बड़े पीसेस वाला बोन वाला मटन हो। अब हमने हाई फ्लेम पर मटन को अच्छे से भूनना है, इसके कलर चेंज होने तक। इस तरह से भून कर बनाएंगे तो मटन बहुत ही जूसी बनेगा। इसमें ऐड करेंगे one teaspoon black pepper powder, one tablespoon mandi masala powder और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे काला नींबू। अगर आपके पास में काला नींबू नहीं है एक, तो आप इसमें लेमन जेस्ट यानी नींबू का पीला वाला पार्ट ऐड कर सकते हैं और थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी मैंने ऐड कर दिया है। सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। इसमें ऐड करेंगे तीन गिलास पानी, क्योंकि हमें पानी mandi राइस बनाने के लिए भी चाहिए, यानी कि स्टॉक मटन का, तो इसीलिए पानी ज़्यादा लगेगा। अब हमने इसको प्रेशर कुक कर लेना है कम से कम पाँच छः विजिल के लिए। ये ये जो मटन है mandi का, ये बहुत ही सॉफ्ट गलना चाहिए, तो इसलिए इसको अच्छे से पानी डाल के गला लीजिए छः सात विजिल के लिए। और जब प्रेशर रिलीज़ होगा हम इसको खोलकर देख लेंगे। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मटन गल गया है, प्रेशर रिलीज़ हो गया है। अब हम मटन को साइड में रख देंगे, इसको ठंडा कर लेंगे। अब मटन ठंडा होने के बाद में मैंने आधा मटन ले लिया है एक बड़े से बाउल में। इसमें ऐड करेंगे mandi masala powder two teaspoon, red
Red food colour three pinch, one teaspoon white pepper powder.
अगर आपके पास में वाइट पेपर पाउडर नहीं है तो आप ब्लैक पेपर पाउडर ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा नींबू डालेंगे और थोड़ा सा फूड कलर। मसालों को मटन पर अच्छे से लगा के मैं इसे अवन में ग्रिल कर रही हूँ। आप चाहें तो थोड़े से ऑयल में इसे फ्राई कर सकते हैं। इसके रेफरेंस के लिए आप मेरी मटन फ्राई पीस mandi की रेसिपी चेक कर सकते हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ से चेक करके बना सकते हैं। तो सारे मटन और चिकन तैयार है। तो अब हम इन सब चीज़ों को अवन में ग्रिलिंग के लिए रख देंगे। आप चाहें, अगर आपके पास में अवन नहीं है तो थोड़ा सा ऑयल तवे पे रख के इन सब चीज़ों को आप फ्राई कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे वायर रैक ले लिया है और इस पर सब चिकन रख दिया है और मैं अब इनको अवन में ग्रिल कर दूंगी एक घंटे के लिए 200 डिग्री पे। जब तक सारे चिकन तैयार होते हैं हम mandi राइस बना लेंगे। तो mandi राइस बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ऑयल गरम किया है, हाफ कप इसमें ऐड करेंगे। एक बड़ी सी अनियन चॉप की हुई, हरी मिर्ची है चॉप की हुई टू टी स्पून, गार्लिक है चॉप किया हुआ टू टी स्पून। इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। ये जो mandi राइस है इसमें अदरक लहसुन पेस्ट बिल्कुल मत डालीजिए। अगर आप इसमें अदरक लहसुन पेस्ट डालेंगे तो ये बिल्कुल बघारे खाने के टेस्ट का हो जाएगा, तो इस बात का ख्याल रखिए। इसमें हम ऐड करेंगे एक ब्लैक लेमन यानी काला नींबू और दो चिकन स्टॉक की क्यूब्स मैं इसमें ऐड कर दूंगी। अब अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। इनको हमें बहुत ज़्यादा लाल करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो यहाँ पर जो हमने मैरिनेशंस करके रखे थे उनका मैं अच्छे से रिंस करके ऐड कर रही हूँ, ताकि जो सारे मैरिनेशंस है उनका जूस, उनका फ्लेवर जो है mandi राइस में आ जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे Mandi Masala Powder one tablespoon और अच्छे से मिक्स करेंगे। Mandi Masala Powder की रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोडेड है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी, तो आप वहां से देख के बना सकते हैं। एक ग्लास के जितना मैंने इसमें मटन का स्टॉक ऐड कर दिया। जो हमने कुकर में मटन गलाया था उसका जो पानी है वो ऐड करेंगे और बाकी का पानी भी ऐड कर देंगे। यहाँ पर मैं बना रही हूँ 750 ग्राम्स ऑफ बासमती राइस, जो कि मेरे पास तीन कप होते हैं, तो उसके हिसाब से मैंने यहाँ पे छः कप पानी ऐड किया है। और अब पानी जैसे ही बॉईल आ गया था इसमें मैंने 750 ग्राम के जितने बासमती राइस ऐड कर दिए हैं। ये मीडियम क्वालिटी के बासमती राइस है।
बहुत ज़्यादा लॉन्ग ग्रीन नहीं है। तो हाई फ्लेम पर राइस को पका लेंगे। तो जैसे ही ये 90 परसेंट पक जाएंगे, इसे ढक के लो फ्लेम पर दम दे देंगे इस तरह से। तो ये देखिए mandi राइस बिल्कुल तैयार है। तो इसको अब हम साइड में रख देंगे। अब यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है, इसमें फ्राई करेंगे काजू, बादाम, किशमिश, दो कलर की हरी और काली दो भी है। और इसमें अगर आप चाहें तो पिस्ता भी ऐड कर सकते हैं। हल्का सा ही इन्हें फ्राई करना होता है, थोड़ा सा ही क्रिस्पी हो जाए तो इनको हम निकाल के साइड में रख देंगे, क्योंकि mandi राइस आपने देखा होगा ड्राई फ्रूट्स के साथ में सर्व की जाती है। इसी ऑयल में मैंने दो प्याज ले ली है, इसे बिल्कुल बारीक स्लाइस किया हुआ है। इसको हमने बिरयानी की प्याज जिस तरह से होती है उस तरह से फ्राई करेंगे। प्याज तैयार थी तो इसे मैंने साइड में रख दिया। ये गोल्डन ब्राउन्स है, इसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी शेयर की हुई है मेरे चैनल पे, मैं इसका लिंक शेयर कर दूंगी तो आप वहाँ से देख के इसे बना लीजिए। और ये फ़िश फ्राई है, इसे मैंने फ़िश mandi की रेसिपी में इसकी सारी रेसिपी ऑलरेडी शेयर की हुई है, तो आप वहाँ से देख के ये फ़िश भी बना सकते हैं। तो सारे गोश्त भी अब अच्छे से ग्रिल हो गए हैं और mandi राइस भी तैयार है। तो चलिए अब हम प्लेटिंग कर देंगे। ये देखिए कितने खिले खिले mandi राइस बनकर तैयार है। तो mandi राइस सर्व करने के लिए मैंने यहाँ पे एक बड़ी सी mandi की प्लेट ले ली है। इसमें सबसे पहले हम राइस ऐड कर देंगे। ये grill chicken है, इसके साथ में tandoori chicken भी रख देंगे और जो हमने Golden Prawns बना के रखे हैं वो ऐड कर देंगे। और मटन के जो मैंने पीसेस ग्रिल किए हैं तो आप फ्राई करके रख सकते हैं। अगर आपके पास में अवन नहीं है तो मैंने पास ग्रिल है तो मैंने ग्रिल किया हुआ है मटन। और साथ में यहाँ पे हमने गोल्डन प्राउन साइड में डाल दिए हैं और फ़िश भी रख दी है।
और लास्ट में ये है सॉफ्ट मटन विथ जूस, तो आप इसके लिए मेरी Juicy Mutton mandi की रेसिपी चेक कर सकते हैं। और लास्ट में इसमें हम Chicken टिक्का भी ऐड कर देंगे।
मैंने कोशिश की है कि बहुत ही आसानी से आपको ये रेसिपी समझा सकूं, फिर भी आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। लास्ट में हम इस पर ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे और सर्व कर देंगे। तली हुई प्याज डाल के सर्व कर देंगे। ज़बरदस्ती Assorted Mandi Rice. इस mandi राइस की मार्केट वैल्यू है सत्रह सौ रुपये, लेकिन आप बहुत ही कम दाम में इसे घर पे बना सकते हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिए मेरी big mandi platter की रेसिपी। और रेसिपीज़ अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको mandi की रेसिपी पसंद आएगी। और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे यूज़फुल वीडियोस के लिए। Thanks for watching. देखिए कितना अच्छे से mutton chicken जो है वो ग्रिल हुआ है।